नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी स्लीव के डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। यहाँ पर हमने ये थ्री फोर्थ में, थ्री फोर्थ लेंथ में स्लीव को कट किया हुआ है और यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी फिनिशिंग देंगे, स्लीव की विड्थ की फिनिशिंग देंगे इस तरह से पट्टी को फोल्ड करके। इस तरह से इसकी फिनिशिंग हो जाने के बाद इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके यहाँ से हम एक वी में इसको कट देना है। देखिए लंबाई हम लगभग पाँच इंच पर मार्क करेंगे और इस तरह से एक वी का शेप बनाएँगे और इसे कट कर देंगे। जो इसकी चौड़ाई हमने रखी है वो लगभग ये डेढ़ इंच जितना हमने इसको चौड़ा रखा है और यहाँ पर इस वी की अब हम फिनिशिंग देंगे। तो ये गुरेब में हमने एक स्ट्रिप ली है, इसको डबल करेंगे, इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर प्लेस करेंगे। नीचे से हमने ये हिस्सा थोड़ा सा बाहर की ओर रखा है और फिर यहाँ इसके ऊपर से सिलाई लेंगे। यहाँ सीधी सिलाई आ जाएगी और जो वी का यहाँ शेप है वहाँ पर एक प्लीट्स देंगे। ये प्लीट्स अच्छे से बड़ी देनी है और ये पट्टी जो है दूसरी साइड में टर्न हो जाए इस तरह से हमने ये प्लीट्स दी है और दूसरी साइड भी इस तरह से सिलाई ले लेंगे। फिर यहाँ वी पर हमें कट देना है, सिलाई पे कट ना आए सिर्फ और बाकी गहरा कट देना है। फिर यहाँ इस तरह से पट्टी को फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर फिनिशिंग की सिलाई देंगे। इस तरह से अंदर की ओर से ये फोल्ड करके ऐसे इसके ऊपर सिलाई देंगे तो जो नीचे का हिस्सा है वो भी फिनिशिंग का हो जाएगा और बाकी हिस्से में भी ये वी की हम सिलाई ले लेंगे। इस तरह से यहाँ इसकी फिनिशिंग हो गई है और इसके बीच में हमें एक बो यहाँ पर अटैच करना है। तो इसके लिए हमने ये पीस लिया है फैब्रिक का, जिसकी देखिए ये इस तरह से पाँच इंच का है और ये छः इंच का है लगभग। यहाँ से ऐसे इसको फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लेंगे। फिर इसे राइट साइड में टर्न करना है। राइट साइड में टर्न करने के बाद सिलाई का जो हिस्सा है वो सेंटर में रहेगा। इस तरह से हमने ये राइट साइड में टर्न किया है और सिलाई वाला हिस्सा ये रॉन्ग साइड में सेंटर में है और इसके बीच का जो हिस्सा है यहाँ इसको सुई धागे से हम छोटी-छोटी प्लेट्स लेंगे और एक साथ कर देंगे।
इसकी डबल सिलाई करके इसे टाइट लॉक कर देंगे और इसके बीच में एक हम बटन अटैच करेंगे। इस तरह से ये हमारा पीस बन के रेडी रहेगा और इस पीस को हमें स्लीव के ऊपर अटैच करना है। रॉन्ग साइड में गांठ देकर अब इसे हम कट कर देंगे धागे को। इस तरह से इसको यहाँ पर प्लेस करके हमने यहाँ पिनअप किया है और पिनअप करके इसके ऊपर से सिलाई ले लेंगे तो ये यहाँ पर अटैच हो जाएगा। और अब इसकी दोनों साइड में हम सिलाई ले लेंगे। एक साइड की सिलाई लेने के बाद दूसरी साइड की सिलाई लेनी है और ये पूरा यहाँ पर अटैच हो जाएगा। इस डिज़ाइन का लुक बहुत अच्छा आता है, सिंपल सी डिज़ाइन है, पर पहनने के बाद में इसका लुक बहुत अच्छा आता है। ये एल्बो लेंथ तक आप इन स्लीव्स की लेंथ रख सकते हैं और हमारी ये डिज़ाइन बन के रेडी है। Thank you so much for watching. Bye bye.